Hello everyone and once again welcome to Umar Tazkeer YouTube channel. Myself Umar Tazkeer. Guys, Microsoft Ads के इस पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं about keyword planner tool. Yes guys, जिस तरीके से हम Google Ads में हमारे जो Keyword Planner Tool है उसको यूज़ करते हैं ताकि हम बेहतर से बेहतर जो कीवर्ड्स हैं हमारे बिजनेस के अकॉर्डिंग, हमारे लैंडिंग पेज के अकॉर्डिंग जो हॉट कीवर्ड्स हैं उनको हम फिगर आउट कर सकें, देख सकें कि कौन से पॉपुलर कीवर्ड्स हैं, उनके ऊपर जो बिडिंग चल रही है वो किस टाइप की बिडिंग चल रही है, और फिर उन कीवर्ड्स को लेकर हम लोग अपने कैंपेन्स, स्पेशली जो सर्च कैंपेन्स हैं उनको रन कर सकें। ये सारी चीज़ें हम लोग Google Ads में करते हैं। सिमिलरली Microsoft Ads के अंदर भी हमारे पास Keyword Planner Tool होता है, माइक्रोसॉफ्ट का ही Keyword Planner Tool होता है, जिसकी हेल्प से Microsoft Ads के लिए जो हमें कीवर्ड रिसर्च करनी होती वो हम कर सकते हैं। और भी बहुत सारे फीचर्स हैं इस पर्टिकुलर टूल के अंदर, चलिए एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं किस तरीके से ये टूल काम करता है और किस तरीके से हम हमारे कीवर्ड्स की रिसर्च Microsoft Ads टूल की हेल्प से कर सकते हैं। तो गाइस यहाँ से मैं सीधे आ जाऊंगा माइक्रोसॉफ्ट का जो हमारा पोर्टल है उसके ऊपर, और उसके बाद गाइस हमें यहाँ पर जाना है टूल्स वाले सेक्शन में। सिमिलरली हम Google Ads में भी जाते थे, यहाँ पर आप देख सकते हो कीवर्ड प्लानर का हमें ऑप्शन दिख रहा है। तो मैं सिंपली कीवर्ड प्लानर के ऊपर जाऊंगा और यहाँ पर मुझे दो सेक्शंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि नॉर्मली हमारे Google Ads में भी थे। एक आप देखो फाइंड न्यू कीवर्ड्स, मतलब नए कीवर्ड्स को अगर हमें सर्च करना है on the basis of their search volume, on the basis of their bid, इन सारी पैरामीटर्स के बेसिस पे अगर मुझे नए कीवर्ड्स फिगर आउट करने हैं, I can go ahead and find new keywords. या फिर मैं अगर अपना बजट प्लान करना चाहता हूँ या कीवर्ड से रिलेटेड कुछ इंसाइट्स जो है वो गेन करना चाहता हूँ, I can go ahead और जो वॉल्यूम डेटा एंड ट्रेंड्स वगैरह से रिलेटेड रिसर्च है या परफॉर्मेंस और कॉस्ट एस्टिमेट से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो अगर हम करना चाहें तो वो हम यहाँ कर सकते हैं। बट फॉर now हम लोग गाइस नए कीवर्ड्स को किस तरीके से रिसर्च कर सकते हैं इस टूल के थ्रू, इसी को हम लोग एक्सप्लोर करने वाले हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पर जाऊंगा search for new keywords using a phrase, website और कैटेगरी। तो अगर आपके पास तीनों में से कोई एक भी चीज़ है या तीनों ही चीज़ें हैं तो उनके बेसिस पर आप यहाँ पर जो सर्चेज हैं वो कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हमें हमारा ऑप्शन मिलता है कि हम अपने प्रोडक्ट या सर्विस के बेसिस पर जो है कीवर्ड रिसर्च कर सकें। हमारे पास अगर कोई वेबसाइट है तो वो मैं यहाँ पर पुट कर सकता हूँ। जैसे अगर मैं अपटाउन स्काइला को यूज़ करना चाहूँ यहाँ पर, तो मैं अपटाउन स्काइला वेबसाइट को हम लोग यूज़ कर सकते हैं। तो अगर हम चाहें तो इस पूरी की पूरी वेबसाइट को यूज़ कर सकते हैं, मतलब पूरी की पूरी वेबसाइट का जो कॉन्टेंट है वो यूज़ होगा इस वेबसाइट के ऊपर, जिस टाइप का भी कंटेंट होगा उससे मिलते जुलते कीवर्ड्स को फाइंड करने के लिए, राइट। या फिर मैं चाहता हूं कि मैं केवल इसी स्पेसिफिक लैंडिंग पेज को यूज करना चाहता हूं। गाइस ये चीज कब होती है, जैसे आपकी कोई वेबसाइट है, लेट से मेरी वेबसाइट है कोई कोर्सेज के ऊपर और मेरी वेबसाइट पे पांच कोर्सेज हैं, पांचों कोर्सेज बिल्कुल अलग अलग हैं। जैसे अगर मैं बात करूं वेब डेवलपमेंट का कोर्स तो बिल्कुल अलग है, अगर पाइथन के कोर्स की बात करें तो बिल्कुल अलग है, अगर हम यहाँ पर Digital Marketing के कोर्स की बात करें तो इन दोनों कोर्सेज से अगर उसको कंपेयर किया जाए तो बिल्कुल ही अलग टाइप का कोर्स है। तो ऐसे केस में आप नहीं कहोगे कि मुझे कीवर्ड रिसर्च करनी है इन तीनों ही वेब पेजेस के अकॉर्डिंग या पूरी ही वेबसाइट के अकॉर्डिंग, ऐसा नहीं होता है गाइस। क्योंकि यहाँ पर क्या है, जो मैंने केस लिया यहाँ पर हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज हैं, तो उन डिफरेंट डिफरेंट कोर्सेज के हिसाब से हमें जो हमारे कीवर्ड्स हैं उनको रिसर्च करना पड़ेगा। तो फिर हम लोग क्या करेंगे, एक बार एक लैंडिंग पेज के हिसाब से कर लेंगे।
दूसरी बार हम दूसरे लैंडिंग पेज के हिसाब से कर लेंगे, क्योंकि जो कीवर्ड्स या जिस टाइप की क्वेरीज कोई वेब डेवलपमेंट कोर्स वाला बंदा जो है वो सर्च कर रहा है, वो क्वेरीज वो Digital Marketing वाला बंदा तो सर्च करेगा नहीं। तो दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, मतलब एक टाइप के कीवर्ड्स वेब डेवलपमेंट कोर्स के लिए और उसी टाइप के कीवर्ड Digital Marketing कोर्स के लिए तो हो नहीं सकते, राइट। तो गाइस यहाँ पर हमारे पास यही ऑप्शन जो है वो दिया हुआ है और इसीलिए ये ऑप्शन दिया हुआ है ताकि आप यहाँ पर जो है वो फिल्टर्स लगा सकें या सेलेक्ट कर सकें कि आपको लैंडिंग पेज के अकॉर्डिंग करना है या फिर आपको वेबसाइट के जो अकॉर्डिंग है वो करना है, या फिर आपके जो प्रोडक्ट या सर्विस किसी कैटेगरी में फॉल करती है, you can go ahead और उसके अकॉर्डिंग जो है आप रिसर्च कर सकते हैं। बट यहाँ पर गाइज मैं इन दोनों ही चीज़ों को नहीं यूज़ कर रहा हूँ। लेट से मेरे पास मेरे कुछ कीवर्ड्स हैं, लेट से Digital Marketing कोर्स है, या इसमें कॉमा लगा लगा के मैं और भी आगे यूज़ कर सकता हूँ। ऑनलाइन मार्केटिंग कोर्स हो गया, यहाँ पर हम Digital Marketing ट्रेनिंग को भी यूज़ कर सकते हैं, तो मैं Digital Marketing ट्रेनिंग भी यहाँ मेंशन कर देता हूँ। लेट से मैं यहाँ पर ये जो हमारे तीन फ्रेजेस हैं या जो तीन मेरे पास आप बोल सकते हो इनको मेरे सीड कीवर्ड्स हैं, तो ये मैं तीन सीड कीवर्ड्स यहाँ पर एंटर करता हूँ और इसके बेसिस में देखता हूँ मुझे आगे क्या डेटा देखने को मिलेगी। अब गाइस एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज़, सो गाइस आप फर्दर जो है ना क्या कोई फिल्टर लगाना चाहते हैं, जैसे लैंग्वेज आप किस टाइप की लैंग्वेज के लिए रिसर्च करना चाहते हैं, तो मैं बाय डिफॉल्ट इंग्लिश ही रखूंगा। लोकेशन अगर आप कुछ चेंज करना चाहें तो आप कर सकते हैं, जैसे अगर आप यूएस में एड्स रन करने जा रहे हैं, मतलब आपकी जो टारगेटिंग होगी वो यूएस होगी आपके कैंपेन में, तो आप यही समझना चाहोगे कि एक्चुअली यूएस में लोग कितना इस कीवर्ड को सर्च कर रहे हैं या इससे मिलते जुलते जो कीवर्ड्स हैं उनको सर्च कर रहे हैं। अब आपको ऐड चलाना है यूएस में, अब इंडिया की तो रिसर्च आप देखोगे नहीं, है ना, तो यहाँ पर आप इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना कि यहाँ पर आपकी जो लोकेशन है वो क्या सिलेक्टेड है। तो हम लोग के केस में यहाँ पर जो लोकेशन सेलेक्टेड है वो यूएस सेलेक्टेड, ठीक है, और उसके बाद सर्च नेटवर्क, तो यहाँ पर आपके पास ऑप्शन होता है, जैसे हमें पता है कि Microsoft Ads के थ्रू हम डिफरेंट डिफरेंट जो हमारे सर्च इंजन्स हैं उनके ऊपर हम ऐड दिखा सकते हैं जो कि माइक्रोसॉफ्ट ओन्ड है, राइट। तो हमारे पास ऑप्शन होता है कि हम बिंग एंड याहू पे दिखा सकते हैं या Bing and Yahoo syndicated search partners only पे हम दिखा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर ऑल सर्च नेटवर्क ले रखा है क्योंकि मैं जब ऐड चलाऊंगा, जब मैं कैंपेन चलाऊंगा तो मैं सर्च इंजन स्पेसिफिक नहीं हूँगा, हर जगह मुझे कैंपेन चलाना है। तो जब हर जगह मुझे कैंपेन चलाना है तो हर जगह के अगर डेटा मुझे दिख रही यहाँ पर तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं होनी चाहिए, राइट। तो सर्च नेटवर्क आप देख सकते हो, यहाँ पर मेरा सर्च नेटवर्क सेलेक्टेड है। उसके बाद अगर आप देखो यहाँ पर तो कीवर्ड फिल्टर्स के आपके पास ऑप्शन होते हैं on the basis of average monthly searches कि आप चाहते हो कि आपके जो कीवर्ड्स हैं उनकी एवरेज मंथली सर्चेज जो है वो हंड्रेड से ज़्यादा ही हो, या जो सजेस्टेड बिड हो वो ग्रेटर देन या लेस देन या इक्वल टू फिफ्टीन रुपीज़ हो या ट्वेंटी रुपीज़ हो। तो गाइस अगर इस टाइप की कुछ रिक्वायरमेंट है तो आप यहाँ पर कर सकते हो, बट मैं अभी आपको सजेस्ट नहीं करूँगा। आप जो है सारे कीवर्ड्स को देखें, फिर वहां पर अगर आपको फर्दर कुछ ज़रूरत लगती है कि आप वहां पर फिल्टर्स लगाएं तो फिर वहां पर आप जाकर फिल्टर्स लगाएं। यहां पर स्टार्टिंग में ही अगर आप फिल्टर लगा लेंगे तो आपके सामने डेटा ही नहीं आएगी, और डेटा ही नहीं आएगी तो फिर आप डिसीजन किस तरीके से लेंगे। तो मैं यहाँ पर फिल्टर्स लगाने को रिकमेंड नहीं करूंगा, मैं भी नहीं करता हूं और मैं रिकमेंड भी नहीं करूंगा आपको, राइट।
सो गाइज यहाँ पर अगर मुझे कोई निगेटिव कीवर्ड्स मार्क करने तो मैं कर सकता हूँ, एंड कुछ अगर मुझे लगता है कि स्पेसिफिकली मेरे जो कीवर्ड्स आएंगे उनमें ये चीज़ होनी चाहिए, जैसे अगर मैं चाहता हूँ कि डिजिटल वर्ड तो होना ही होना चाहिए, तो अगर मैं इस टाइप से कीवर्ड्स के ऊपर फिल्टर लगाना चाहता हूँ that I can also do, but अभी के लिए मैं इस चीज़ को भी इग्नोर कर रहा हूँ, क्योंकि एक बार तो इनिशियली मैं ये चाहूँगा कि मुझे ज़्यादा से ज़्यादा ना डेटा दिखे, ज़्यादा ज़्यादा मुझे इन्फॉर्मेशन दिखे, फिर उसके बाद उसके अकॉर्डिंग मैं चाहूँगा तो मैं उसको चेंज कर लूँगा, right. Date range last twelve months का हमारे पास ऑप्शन है, यहाँ पर आप देख सकते हो। सो गाइज इसके बाद हमें सिंपली यहाँ पर जाना है और गेट सजेशंस के ऊपर क्लिक करना है। नाउ यू विल सी कि आपके सामने जो भी आपने इनपुट्स डाले उसके बेसिस पे पूरे का पूरा रिजल्ट आपके सामने। अब यहाँ पर ध्यान देने की जरूरत है, लेफ्ट हैंड साइड में आपको जो है पूरी टारगेटिंग दिख रही है जो आपने सेलेक्ट किया है। फर्दर आप यहाँ से भी चेंजेस करना चाहो आप कर सकते हो। आप अपनी सर्च को मॉडिफाई करना चाहो तो यहाँ से मॉडिफाई भी कर सकते हो। ये जो आप देख रहे हो, जो मैंने लास्ट ट्वेल्व मंथ्स जो एंटर किए थे उनके बेसिस पे अगर आप देखो तो इन तीनों की जो कंबाइंड सर्चेज हैं वो आपको यहाँ पर दिख रही हैं, और जो हम लोगों ने यहाँ पर सीड अपने कीवर्ड्स एंटर किए थे उसके बेसिस पे हमें कुछ एड ग्रुप के सजेशंस दिख रहे हैं। मतलब यहाँ पर पहले हमें इंडिविजुअल कीवर्ड्स नहीं दिखना है कि ये कीवर्ड है इसकी ये एवरेज मंथली सर्चेज है, ये एक दूसरा कीवर्ड है इसकी ये एवरेज मंथली सर्चेज। गाइस ऐसा हमें नहीं दिख रहा है, बल्कि यहाँ पर जो सेम टाइप ऑफ कीवर्ड्स हैं उनको एक एड ग्रुप टाइप में कंबाइन करके हमको रिजल्ट दिखा रहा है। तो जैसे अगर मैं आपको दिखाने की कोशिश करूँ, जैसे बेस्ट Digital Marketing कोर्स का एक एड ग्रुप बना हुआ है और रिलेवेंस के अकॉर्डिंग जो मैंने यहाँ पर इनपुट्स डाले हैं उनकी रिलेवेंसी के अकॉर्डिंग मुझे यहाँ पर दिख रहा है। और अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करूं तो आप देखो इसके अंदर टेन कीवर्ड्स हैं जो इसी से related, best digital marketing course, best digital marketing course, best digital marketing courses, what is best digital marketing course. But guys मैं आपको ये नहीं रिकमेंड करूंगा, बहुत सारे लोग ये करते हैं कि यहाँ पर जो एड ग्रुप बना हुआ होता है बस इसी एड ग्रुप को सेलेक्ट कर लेते हैं कि अच्छा मुझे तो नॉर्मली मेरा एड ग्रुप भी बना हुआ दिख गया, मिल गया और मुझे अब कुछ मेहनत करने की जरूरत नहीं है, तो वो सिंपली यहाँ से इस एड ग्रुप को सेलेक्ट करते हैं और इसको अकाउंट में सेव करके फर्दर आगे जो है वो मूव कर जाते हैं अपने कैंपेन्स को रन करने के लिए। बट गाइज मैं कभी भी आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। आप क्या करो, यहाँ पर जो आपको दूसरा ऑप्शन दिख रहा है कीवर्ड सजेशंस का, आप हमेशा कीवर्ड सजेशंस के ऊपर जाओ और उसके बाद जैसे सबसे पहला जो फिल्टर है that is actually average monthly searches, तो उसके बेसिस पे आप देखो यहाँ पर कि ऑनलाइन कोर्स दिख रहा है, ऑनलाइन Digital Marketing कोर्स दिख रहा है हमें, right. Now what we can do is, अब हम अगर कीवर्ड फिल्टर लगाना चाहते हैं तो मैं यहाँ पर आ, जो है कीवर्ड फिल्टर लगा सकता हूँ कि मुझे वही आ, जो है सर्चेज दिखें जिनका जो एवरेज मंथली सर्चेज है वो फिफ्टीन हंड्रेड से ज़्यादा हो, या लेट से ट्वेंटी फाइव हंड्रेड से ज़्यादा जिनका एवरेज मंथली सर्चेज हो, वही कीवर्ड्स मुझे दिखने चाहिए। तो मैं इसको सेव करूंगा। Now we will get a filtered data. तो अगर आप देखो यहाँ पर अब आपके सामने जो डेटा है वो काफ़ी फिल्टर्ड डेटा है और कुछ आपके पास हॉट कीवर्ड्स जो हैं अलॉन्ग विद द उनकी जो सजेस्टेड बिड है वो भी आपको यहाँ पर दिख रही है। अगर ये कीवर्ड्स जो हैं यूज़ हो रहे होते हैं आपके अकाउंट के अंदर और उसके बेसिस पे उनको कितने एड इंप्रेशन शेयर मिला होता है तो वो भी यहाँ पर आपको दिख रहा होता है। बट क्योंकि ये फ्रेश अकाउंट है और उसके अंदर कुछ काम नहीं किया गया है तो उसके बेसिस पे आप देख सकते हो यहाँ पर कि ये वाला जो कॉलम आपको दिख रहा है ये बिल्कुल ब्लैंक आपको कॉलम दिख रहा है। और यहाँ पर जो हमें एवरेज मंथली सर्चेज दिख रही है हमारी, वो आप देख सकते हो यहाँ पर इस टाइप से हमारी एवरेज मंथली सर्चेज दिख रही है। अब गाइस अगर आप एवरेज मंथली सर्चेस को कंपेयर करोगे, ये वाली जो एवरेज मंथली सर्चेस हैं इनको गूगल से, तो डेफिनेटली ये वाली यानी कि Microsoft Ads के अंदर जो आपको एवरेज मंथली सर्चेस मिलेंगी ये काफ़ी कम मिलेंगी आपको Google Ads से। तो उससे तो आप कंपेयर कर नहीं सकते कि आपको वहाँ पर Google Ads में डेफिनेटली, क्योंकि सर्च वॉल्यूम उनका ज़्यादा है, वो प्लेटफॉर्म ज़्यादा यूज़ होता है, तो वहाँ पर कोई भी कीवर्ड होगा उसकी average monthly searches in comparison to Microsoft Ads काफ़ी ज़्यादा होगी, राइट। तो गाइज यहाँ पर अगर आप इसको और स्टडी करना चाहते हैं, Digital Marketing एक हमें यहाँ पर कीवर्ड दिख रहा है, यू कैन गो अहेड और यहाँ पर जी जो आपको एरो दिख रहा है इसके ऊपर आप क्लिक करके देख सकते हैं कि ओवर द टाइम ये पर्टिकुलर कीवर्ड किस तरीके से परफॉर्म कर रहा था। मतलब एक साल के अंदर, पिछले एक साल के अंदर मंथ ऑन मंथ ये कीवर्ड जो है किस टाइप की एवरेज सर्चेज इसको मिल रही थी। तो आपको थोड़ा सा आइडिया लग सकता है कि ये जो कीवर्ड है हमारा ये किन मंथ्स में जो है थोड़ा सा ज़्यादा पॉपुलर रहता है। तो इस टाइप की इंसाइट्स भी आप जो है वो कलेक्ट कर सकते हैं यहाँ से। सो गाइज इसके बाद अगर आपको लगता है कि मुझे ये दो जो कीवर्ड्स हैं इनको मुझे फर्दर आगे यूज़ करना है, तो आप इन दोनों कीवर्ड्स को सेलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पर सेव टू माई अकाउंट के ऊपर कर सकते हो। और अगर आपको यहीं से इनको जो है ना किसी ना किसी एग्जिस्टिंग कैंपेन के अंदर यूज़ करना है, यू कैन गो अहेड और उनको यूज़ कर सकते हो, या फिर इन कीवर्ड्स के बेसिस पे आप नए कैंपेन्स को क्रिएट करना चाहते हो, that you can also do. तो गाइस इस तरीके से Microsoft Ads का जो Keyword Planner Tool है इसको आप लोग यूज कर सकते हैं और इसकी हेल्प से आप जो कीवर्ड्स हैं उनकी रिसर्च कर सकते हैं। आशा करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Till then good bye.